Hello friends, welcome to my kitchen. तो आइए आज हम बनाएंगे मकर संक्रांति के अवसर पर खिचड़ी। तो खिचड़ी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ली हूँ 250 ग्राम चावल, 200 ग्राम दाल। मैं दाल अरहर की ली हूँ, आप चाहो तो कोई भी दाल ले सकते हैं। 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, हरा प्याज, टमाटर, हरा धनिया और हरा मटर, शिमला मिर्च, आलू और गोभी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सारे सब्जियों को मसालों के साथ भूनूंगी। तो ये देखिए, मैं सब्जियों को भूनने के लिए मसालों के साथ यहाँ पर एक कढ़ाई रखी हूँ। तो कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी सरसों का तेल। आप चाहो तो कोई भी तेल ले सकते हैं, बट सरसों का तेल ज़्यादा अच्छा बनता है इसमें सब्जी, इसलिए मैं सरसों का तेल ली हूँ। तो अब मैं इसमें डालूंगी 4 लौंग, 1 हरी इलायची, 2 तेज पत्ता, 4 लाल मिर्ची। हम इसे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। तो ये देखिए हमारा तेज़पत्ता गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी साबुत जीरा और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने देंगे। तो ये देखिए अब हमारा जीरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची, हरा प्याज और इसे 2 मिनट तक हम भूनेंगे। तो ये देखिए 2 मिनट हो गया है, हमारा प्याज थोड़ा सा भून गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी कटा हुआ गोभी और इसे भी 2 मिनट तक हम भूनेंगे प्याज के साथ। इसे बिल्कुल अच्छे से चलाते हुए हम भूनेंगे। तो ये देखिए 2 मिनट हो गया है और हमारा गोभी भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूंगी कटा हुआ आलू, शिमला मिर्ची और इसे भी 2 मिनट तक हम भूनेंगे। देखिए 2 मिनट हो गया है, हमारा सब्जियां भूनने लगी है। तो अब मैं इसी के साथ यहाँ पर डालूंगी हरा मटर और हम इसे थोड़ा सा चला देंगे। अब हम इसी के साथ यहाँ पर डालेंगे हल्दी पाउडर। तो अब मैं यहाँ पर डालूंगी 1 स्पून हल्दी पाउडर, 1 स्पून लाल मिर्ची पाउडर। मैं पहले भी हरी मिर्च डाली हूँ, इसलिए हमें लाल मिर्च ज़्यादा नहीं डालनी है। मैं डालूंगी यहाँ पर 1.5 स्पून धनिया पाउडर, 1 स्पून जीरा पाउडर। हम इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मसालों को हम 2 मिनट तक सब्जियों के साथ भूनेंगे। तो ये देखिए 2 मिनट हो गया है, हमारा मसाला भूनने लगा है। तो अब मैं इसी के साथ यहाँ पर डालूंगी तो इसे अच्छे से बिल्कुल मसालों को भूनना है। तो ये देखिए हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से भून गया है। तो अब हम इसे कुकर में निकाल लेंगे, क्योंकि खिचड़ी मैं कुकर में ही बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पर एक कुकर रखी हूँ और उसमें पहले मैं ये मसालों को, सब्जियों को सब निकाल लूँगी। तो ये देखिए मैं ये कुकर में सारे सब्जी को निकाल ली हूँ। तो अब मैं चावल को धो कर के ली हूँ। तो अब मैं चावल इसमें डाल दूँगी। देखिए अब मैं दाल को भी धो करके साफ़ करके अच्छे से ली थी। अब मैं दाल भी इसमें डाल दूँगी। अब मैं यहाँ एक गिलास ली हूँ और मैं इसी गिलास से 6 गिलास पानी डालूँगी, जिससे कि हमारा खिचड़ी बहुत ही बढ़िया और लाजवाब बनेगा। अगर आपको पानी कम लग रहा होगा तो खिचड़ी बनाने के तो आप पानी अपने अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं, आपको जिस तरह की खिचड़ी पसंद हो। बहुत लोग कड़ा खिचड़ी खाता है, बहुत लोग पतला सा खिचड़ी खाता है। ये देखिए अब मैं यहाँ पर डालूँगी हरा धनिया और साथ ही साथ 1 स्पून गरम मसाला पाउडर। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करती हूँ। अब मैं कुकर के ढक्कन को बंद करूँगी और एक व्हिसल आने तक का वेट करूँगी। ये देखिए कुकर में एक सीटी लग गया है और हमारा कुकर ठंडा भी हो गया है। तो आइए अब हम इसे खोल करके दिखाते हैं। तो ये देखिए मैं आपको ढक्कन हटाकर दिखाती हूँ। तो कितना लाजवाब, कितना कितना परफेक्ट हमारा खिचड़ी बना है। तो आइए अब हम इसे एक दूसरे बाउल में निकल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा खिचड़ी बनकर के बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करें। Thank you, bye bye.